KK Pathak जी माइंस में थे, कुछ कर पाए? बालू माफिया सब काम करता रहा। शराब में थे, शराब में कुछ कर पाए? एक परसेंट भी रुकी, बढ़ती चली गई। KK Pathak जी फुटल ढोल है।
फूटल ढोल है,
हाँ, फुटल ढोल है।
मतलब क्या होता है?
वो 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 मार्केटिंग करने में बहादुर हैं, उनको प्रैक्टिकल होने की ज़रूरत है।
नमस्कार, मैं हूं अनुकुल तिवारी और आप Live Cities देख रहे हैं। देखिए, लगातार शिक्षक अभ्यर्थी हो गए, शिक्षक हो गए, वो इल्जाम ये लगा रहे हैं कि जो नौकरी मिली है नीतीश कुमार तेजस्वी यादव के थ्रू जो नौकरी जो मिली है उसमें बिहार के लोग कम हैं और बिहार के जो बाहर हैं वो ज़्यादा है। मतलब कि बिहार में जो शिक्षक है ना वो बाहर के ज़्यादा हैं और बिहार के कम है। हमारे साथ जाप सुप्रीमो पप्पू यादव मौजूद हैं, लगातार हर जगह जाते हैं, विद्यालय में भी जाते हैं, हर जगह जाते हैं।
नहीं, मैं ये बात तो शुरू से कह रहा हूँ कि डोमिसाइल मुद्दा अन्य स्टेट में लागू है, बिहार में क्यों नहीं? जब बिहार में इतनी पलायन है, सर्वे आ गया गरीबी का, सात प्रतिशत भी बीए नहीं किया हुआ है, बेरोजगारी के सबसे ज़्यादा दुनिया में कहीं है तो बिहार है, गरीबी सबसे ज़्यादा बिहार है, बीमारी सबसे ज़्यादा बिहार है, पलायन सबसे ज़्यादा बिहार है। हम विशेष राज्य और विशेष स्पेशल स्टेटस की बात तो करते हैं, लेकिन बिहार के बारे में छः हज़ार रुपया पर कैपिटा इनकम है, लेकिन उसके रोजगार, उसकी तरक्की की बात, अब जैसे दो लाख रुपये की बात आपने कहा कि हम छियानवे लाख इस ऑनलाइन कीजिएगा तो हम कैसे देंगे वो, देखिए ठीक है, एक सुधार की प्रक्रिया पर हमेशा नीतीश कुमार काम करते रहते हैं। और यह भी सही है कि दस साल में आपने दो लाख भी नौकरी नहीं दी, नीतीश कुमार जी की सरकार ने एक निर्णय के साथ नौकरी जितना दिया वो नरेंद्र मोदी जी के झूठ से कई गुना सत्य के साथ नौकरी दिया, लेकिन बिहार के बच्चों को नहीं मिली। एकदम ये सच है।
मानते हैं ये बात
तो मैं स्वीकार कर रहा हूँ कि बिहार के बच्चे थर्टी फोर्टी परसेंट है, सिक्सटी सेवेंटी परसेंट के लगभग बाहर के बच्चे हैं।
जी जी
देखिए, बाहर के बच्चे और बिहार के बच्चे में हम फर्क नहीं करेंगे, लेकिन एक तय तो करिएगा ना कि बाहर के बच्चे, अब हमारे बच्चों को बाहर में लात लात मुक्का खाना पड़ता है, गाली सुननी पड़ती है, मार के भगाया जाता है, हमको आप रेडी ठेली भी नहीं लगाने देते हैं, नौकरी तो दूर। हम जाते हैं राज के निर्माण करने के लिए मणिपुर में, गुजरात में काट के भगा दिए जाते हैं, कोरोना में हमको मार के भगा दिया गया, ताला लगा दिया गया, भूखे भगा दिया गया, अब फिर हमको मजदूरी करने बुला लिया। तो हम कब तक लात मुक्का खाते रहें, गाली सुनते रहें? इसके जिम्मेदार कौन है? जो लंबे समय तक सरकार रही, चौंसठ लाख चौवन छप्पन लाख के लगभग लालू यादव के समय चौंसठ लाख के लगभग पलायन होता था मजदूर, और आज सवा करोड़ के लगभग पलायन हो रहा है। तो आप दो सौ अट्ठाईस तीस रुपया के लगभग, बाईस तेईस रुपया के लगभग मनरेगा का मजदूरी है। तो लोग कहाँ जाएंगे अपने जीवन के लिए? बाहर जाएंगे, वहाँ गाली बोलो सुनते हैं, पढ़ने के लिए बाहर हम जाते हैं और हमको बाहर में रोजगार भी नहीं मिलती है। तो आप तय कर दीजिए टेन परसेंट या बीस परसेंट बाहर के, अस्सी परसेंट तो हमारे बच्चों को दीजिएगा,
मतलब अस्सी प्रतिशत बिहार के होना चाहिए और बीस परसेंट में जो बचेंगे वो बाहर के जो जहां से भी आएंगे,
दीजिए, आप दीजिए, जहाँ से भी आना हो आप दीजिए। मैं नहीं कहता हूँ कि हमारी जो संघीय व्यवस्था है, जो अन्य पार्टी और अन्य राज्य में जो जिस तरह का व्यवहार किया जाता है, वो बिहार का उसका कल्चर नहीं है और बिहार ऐसा मानती भी नहीं है। लेकिन हम चाहेंगे कि किसी भी कीमत पर बीस तीस प्रतिशत, एक तो डोमिसाइल मुद्दा हम चाहेंगे लागू हो और बिहार के बच्चे जो एकदम लागू हो।
डोमिसाइल लागू हो जाए, फायदा क्या होगा उससे शिक्षक अभ्यर्थी या फिर किसी भी बच्चों को फायदा क्या होगा?
सर, कम से कम बिहार के बच्चों को रोजगार तो मिलेगा हंड्रेड में हंड्रेड प्रतिशत। आप पहले अपने बच्चों को तो बेरोजगार को रोजगार दीजिए। और उसके दूसरी बात है कि आप ये जो सिस्टम है पदाधिकारी, ये बेचता है, ये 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 डिग्री बेचता है, पैसे जिसके पास ना हो लगभग नो, वो नौकरी ना प्राप्त कर पाए।
जी,
तो मेरा मानना है कि किसी भी कीमत पर, किसी भी कीमत पर जो कई भी संगतियां हैं उसको समझने की ज़रूरत है सरकार को। आगे कैसे हमारे बच्चों को नौकरी मिले उसको, उस पर एक कठोर निर्णय लेने की ज़रूरत है। अभी बिल्कुल सही है कि बिहार के बच्चे ठगे गए हैं, उससे उम्मीद उनके टूटे हैं, सपने टूटे हैं, उनके साथ विश्वासघात हुआ, विश्वास टूटा है और बाहर के बच्चों को ज़्यादा जिम्मेदारी दी गई।
ठगे गए हैं। जी जी, आपका इस पे क्या ख्याल है जो फर्जी शिक्षक पकड़ाए हैं, मतलब हाथ धोने गए और गायब हो गए, अब तक मिल ही नहीं रहे हैं लोगों को, तो उनके सीट पर कौन बैठेगा?
भैया मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ कि जो शिक्षक की बहाली हुई है वो बहुत क्वालिटी और क्वांटिटी के साथ नहीं हुई है, ऊंचे गुणवत्ता के साथ नहीं हुई है। और अभी आप देख लीजिए फिर से जो बीपीएससी में एग्जामिनेशन हुआ तो कितने लोग पास हुए, कितने हेडमास्टर पास हुए,
जी,
और सेंटर कौन मैनेज करता है और क्वेश्चनर कौन बनाता है, और सेंटर में भीतर जाने के बाद लेता कौन है और फिर कमेटी कौन है।
तो सब में खेल है।
भैया अभी आप एक चेयरमैन को हटाए ना,
हाँ,
एक चेयरमैन को सिपाही घोटाला हुआ ना, तो उस पर आप दंडित किए नहीं, सिर्फ हटा दिए।
हम्म, दरोगा वाला पेपर भी बाहर हो गया था।
तो वही बात तो मैं कह रहा हूँ, जो डीजी था आपने अपने डीजी को ईमानदारी के लिए बनाए, तो आप सोचिए कि हमाम में सब नंगे, उसका क्या हाल हुआ होगा। तो इसीलिए बिहार के साथ सौतेलेपन का व्यवहार सरकार को करने की ज़रूरत नहीं है, उसको रोके। नौकरी की शुरुआत कई अरब गुना ज़्यादा बीजेपी और बीजेपी की सरकार से बेहतर है और इतने निकट भविष्य में इतनी जल्दीबाजी में नौकरी बिहार सरकार ने हिम्मत दिखाई है, इसमें आप भारत में कोई मुकाबला नहीं है।
इतिहास रचा है नीतीश कुमार तेजस्वी यादव ने।
निश्चित नीतीश कुमार जी ने नौकरी देने की प्रक्रिया में इतिहास रचा है।
तो KK Pathak फर्जीवाड़े को रोक क्यों नहीं पाई? यही आखिरी सवाल है। लोग यही बार बार पूछ रहे हैं कि KK Pathak भी रोक नहीं पाए।
KK Pathak जी माइंस में थे, कुछ कर पाए? बालू माफिया सब काम करता रहा। शराब में थे, शराब में कुछ कर पाए? एक परसेंट भी रुकी, बढ़ती चली गई। KK Pathak जी फुटल ढोल है।
फूटल ढोल है,
हाँ, फुटल ढोल है।
मतलब क्या होता है इसका?
वो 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 मार्केटिंग करने में बहादुर हैं, उनको प्रैक्टिकल होने की ज़रूरत है। भैया जो लोग काम करते हैं ना, वो बचते नहीं हैं, वो दिखते नहीं हैं, वो काम करते हैं। अब पप्पू यादव करोड़ों अरबों रुपया बांट दिया तो हम कहाँ मार्केटिंग करने जाए, कहाँ बचे हैं? KK Pathak जी प्रैक्टिकल नहीं है, रूम नहीं है, रूम बनवाइए। क्वालिटी और क्वांटिटी बेस्ड टीचर नहीं है, टीचर बनवाइए। KK Pathak जी के समय जो शिक्षक की बहाली हुई है, हम दस शिक्षक लाके KK Pathak जी को देते हैं और वो दस शिक्षक सामने में उस क्वेश्चन को डील करके दिखा दे, अन्यथा KK Pathak जी अपना नौकरी से रिजाइन करे या तो हम छोड़ दें। तो KK Pathak जी को आप फेयर एग्जाम नहीं ले पाए, क्वालिटी क्वांटिटी नहीं हो पाई।
कुछ नहीं कर पाए आपके हिसाब से, पप्पू यादव के हिसाब से KK Pathak कुछ नहीं कर पाए।
भैया बस मार्केटिंग की उन्होंने वो वो दिखे, वो मंत्री मंडल की व्यवस्था और मूल्यों को उसने ख़त्म किया, सुपरसीड किया। एक आईएएस पदाधिकारी अपने कर्तव्यों के लिए जाने जाते हैं, वो मंत्रिमंडल के काम के लिए नहीं। ये मंत्रिमंडल को सुपरसीड करके काम करने लगे। लगा यही मंत्री और यही मुख्यमंत्री है, और काम भी गलत तरीके से, कभी छुट्टी रहत, कभी पाँच बजे तक रहो। अब पाँच बजे तक हमारी बेटी माँ रहेगी, बहन रहेगी, प्रैक्टिकल नहीं है, कुछ भी नहीं है,
तो भी पांच बजे तक रहो।
जो मनाए करो, बच्चे रहे न रहे तुम रहो। तो ये जो मुख्य कानून है और एको हम द्वितीय नास्ति, ये बिल्कुल गलत है। KK Pathak जी फिलोसफर कम बनिए, प्रैक्टिकल बनिए, और आप जिस ज़िम्मेदारी के लिए भेजे गए हैं स्किल के सुधार।
जी। अभी छुट्टी पर है।
भैया आप क्यों छुट्टी पर हैं तो वो जाने,
हाँ।
उनका काम जाने। कोई कहता है कि के पाठक जी चुनाव लड़ेंगे तो जीत जाएँगे, तो बहुत सारे पदाधिकारी आए, समझे।
हम्म। हम्म। जी।
एक भी पदाधिकारी को हैसियत और हिम्मत बिना पार्टी के बिना दल के नहीं हुआ चुनाव लड़ने की। तो एक बार ये भी आजमा लें, पता चल जाएगा हैसियत।
चलिए देखिए KK Pathak पर क्या कुछ कहा है पप्पू यादव ने, वो आपने सुन लिया। शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर क्या कुछ कहा है वो भी आपने सुन लिया। दरोगा सिपाही के बारे में भी कहा है। तो देखिए डोमिसाइल नीति जो है उसके बारे में भी कहे हैं जम के। तो बस Live Cities के साथ बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को लाइक करें।
ए कहाँ गए जी?
धन्यवाद।